आज के तरावी के नमाज में सूरत रिज्र और सुरह नहल दो सूरते मुकंबल पड़ी गई चोदा पारे वाकी हैं अल्ला ताला आसानी करेगा अल्ला ताला हम लोग बाकी खुरान भी सुनेंगे और तों के तालों से बहुत सारी बाते हैं यह नहीं समझना यह तो और तों की बाते हमको क्या है नहीं आपका भी औरतों का ही तालोख है आपके औरतों का औरतों का आपका क्या तालोख है यह है शिर्फ और तों की बात नहीं है यहां अल्ला ताला ने फरमाया बीवी को तलाख होगी यह यह समझें नहीं बीवी के शोवर का इंतिकाल होगे अद्धत में है अब चार मेहना दस दिन इद्धत कुशारना अरुबंक अंदर ऐसा था तलाख हो जाए अद्धत हो जाए औरत बेकार नहीं रहती कोई न कोई शादी कर लेती यह की और ऐसे तीन चार शादियां भी होती कोई तलाख दिया कोई किसका शोवर मर गया खोला होता उनक्या इसा रिवाश था हमारे हैं तो आहां तो पर ऐसा होता है किसी लड़की का शोवर मर गया भेवा हो गई उसे शादी नहीं करते गलत अखिदा भी रहता भाई वो ये को खाली अब वो दूसरे दिन को भी खालेगी क्या ये बहुत गलत अखिदा है तो अल्दा तला फर्माते हैं कोई औरत विद्दत में है तो शादी करना चाते उससे अब ये चार मेना दस दिन में उसे पैगाम दे सकते क्या मैं तुम से शादी कर दोगा विद्दत के बाद का नहीं पैगाम नहीं देना अल्बता जाहर कर सकते इशारे किनाये में फर्ज किजिए आपके खाला की बैटी है फूटी की बैटी है या रिष्टा कुछ भी नहीं है आप जाकर उससे बोड़ सकते ये अच्छी आउनत के तलाश में हूँ मेरी खिद्मत भी करें मैं भी उसके खिद्मत करूँगा बहुत खाईश होती आईसा को भी बोले उस लड़की को थोड़ा समझ में आएगा शायद इद्ध के बाद मुससे शादी करना चाहते है आईसा अल्ला ताला ने का डाइरक्ट मेसेज नहीं देना अल्बता इंडाइरक्ट मेसेज दे सकते हैं अपनी बहन सो बोले बहन को अच्छा रिष्टा दे पाना मेरे वास्ते हैं कोई बेवा रहेगी मैं से शादी करना चाहता हूँ आपके बहन बोल सकती ऐसा हमारे भाई का खियाल है किसी बेवा से शादी करने का या तो यहुद डेरक्ट बोलेगा या अपनी बहन से वालिदा से किसी से कहलवाएगा इसको बोलते है इशारे किनाये में मेसेज देना यह जाई से यह हराम नहीं है उसके बाद अल्ला तला जो फ़र्माते हैं कि कभी ऐसा होता है वरद को तलाब देते हैं उसकी दो सुरत हैं यक्तो आम तपर जो आज का लम देते हैं वो तलाब बुश्री सुलतिये है वरर से निकाँ हुआ महर क्याभी बादे ँई पर तलाब दे दे लेका के मजलिफ में और नीख दे दीए ऐसा कर सकते क्या तलाख देना शरीयत में पसंदेदा नहीं है लेकिन कभी-कभी ऐसा हो जाता है निकाह के मजिलिस में भी तलाख दे दिए महर भी नहीं बान देने अभी कितना वोड़ कर और दूसरी बात ये है उसे हाथ भी नहीं लगाए देखें भी नहीं अब उसको शादी का इंतिजाम बहरा किये कुछ देदों खर्चे के लिए पांच अधार दोहजार दस अजारे कुछ भी दो आज के जमाने के लिया से अब वह रहा ना कि इसमें तीन तलाफ ने विद्धत भी ने अभियाद में तलाफ दिया ना दूसरा जोजवार खड़ा हुआ कोई भी एक आदमी में मैं शादी कर लियता हूं भाई और अध्दत है तो नहीं ना एक दूसरा ने शादी कर लिया जाइज है अच्छा अगर माहर मुकर्र कर दिये हैं पांच हजार मसलन अब तलाफ दे दिया अभी हाथ भी नहीं लगा हाथ लगा दिये बीवी पर तो पूरा मात सबकों चुटा और तलाफ का भी वैसे इतिन तलाफ पना य माहर बांदे अगे तलाफ दिया दोने में फर्फ है कि महर नहीं बांदा था पहले इसे महर भी बांद दिया पांच हजार अब तलाफ दे दिया अब तलाफ दे तो आदा माहर देना माफ कर दो तो अच्छा है लेकिन देना चाहिए दे महर बांदे ना पनिस्व माफर दोन आदा मार दोन को इल्ला या अफूना लड़की वाले खुर्बले नहीं जी जाओ नहीं चाहिए तुमारा माहर या यह बोला अब नहीं पे आदा में पूरा दे दे तो ऐसा करेंगे तो बहुत अच्छा है अब इस लड़की से शादी कर सकते क्या हां कर सकते उसी टाइम में कोई दूसरा आदमी तैयार हुआ कर ले सकता शादी यह तलाख का मसला दूसरा मसला इसा है कि साहब वो शादी हुई निकाह हो गया महर बांद्या इंतिफाल हो गया शोहार का हाट अचानक उसका इंतिफाल हो गया अब क्या करना अब इद्धत थे जी दोनें फरक है दोको तलाख में पिद्धत नहीं शोहर मर गया निकाह के बाद अब इद्धत थे हिजाब बहुत सब कुछ हो गया औरत का शोहर मर गया अब इद्धत थे पिद्धत गुजाने के बाद ही वो शादी करेगी तुसरा क्या है शोहर का जो माल होगा उसमें इस बीवी को इससा भी मिलेगा अलाग एक रात में नहीं गुजारे वो बाद में उसका जिकर आने व एक और बात जो इससले में अवरत और से तालुख रखती है वो है इम्रान की अवरत इम्रान हदरते मरियम अले इससलाम के वाली इम्रान मुझा अले इसलाम ने एक वाले का नाम भी अंव्रान ये एक नाम कितने लोग रखते जाहिक तो इम्रान की औरत मच्य अले इसलाम की नानी उनका नाम था हन्ना कहा था मैंने फ्ने पेट का बच्चा तेरे लिए नेजर माना है तो मुस्मे कपवोण कर पत जब उसने उस लड़की को जना तो हसरत से बोली मैंने तो लड़ की जनी और लड़को मालूम था जो जनी और कहा, ये लड़की और लड़कीं की तरह में ही है, इसका नाम मैंने मर्यम, मर्यम का मतलब होता आबिदा अबादत करने वाली, रखा, और मैं उसको और इसके अवलाद को, शैतान मर्दोर से तेरी इवाज़त में देती हूँ। मर्यम अलेहिस्सलाम की वालिदा, उनका नाम हन्ना, और उनके श्रवर का नाम विम्रान, कभी-कभी और अरते नजर मानती, मेरा बेटा हो गया, वो इसे हाफीज बनाओगी, मेरा बेटा हो गया, तो मैं उसे आलिम बनाओगी, ये नजर तो ठीक है, ये काना कि सब बच्चा हो गया, तो मैं डाक्टर बनाओगी, इंजिनीर बनाओगी, ऐसा नहीं, पुराने जमाने से ऐसा लोग करते थे, उशी से, अल्ला से हो दला, तो मुझे बेटा देते, मैं उसे हाफीज बनाओगी, आलिम बनाओगी, तेरे द पच्चा है आठ दस साल का, ले जाके दे दे तुम, हदरत ये आपका बेटा सामचेर्ज को जिन्दगी वेर आपके साथ रहेगा, खिदमत करेगा, हदरत अनस रजियल्ला अच्छान, जब अल्ला के रसूल मदिने को आए, उनकी वालिदा कर भूली, अल्ला के रसूल, ये मेरा बेटा अनस है, मैं आपको दे दी, अल्ला के रसूल, हमेशा आपके खिदमत करेगा, आठ नु साल थे, अल्ला के रसूल की खिदमत के बहुत खिदमत करते थे, चोटे बच्चे, अल्ला के रसूल के रसूल के बहुत मुखबत करते थे, वो तो दूसरी बात रदीश की, ये कुरान के अंदर, इस औरत ने नजर माने, नाम हन्ना, हन्नाम का नाम, अल्ला मेरे पेंट में जो बच्चा है मैं तरह धर के वास्ते देदैता हूँ बैति panelist के वास्ते देदैता हूँ यह बच्चा तुरी खिद्मत ख़एगा मेस जी नसर मान लिए अप बेटे के बज़े बेटी हो गए, बेटी क्या खिद्मत करेगी विभादत करेंगी वो होगा मस्जिद में क्या खिदमत करेंगी अल्ला बैटी होगे ना अल्ला अल्ला को मालूम है जब तो रज़र मानी तो बैटी थी अल्ला को मालूम है ये जो लड़की है बैटी ये मामोली बैटी नी यह बहुत अजीव शान बेटी होगी है, अब रज़र मानने तरें, वहां मजजीब में है, बैतुल मदिश में, उनके वास्ते एक कमरा बना दिया अब इबादत के वास्ते थे छोटी बच्ची जी, लेकिन अल्ला ताला उनको बहुत जल्दी बड़ी बना दिया, बहुत जल अब लड़के तो खिद्मत में नहीं रहेगी मर्दों के, को जुबानी देना उनका जिंदा लेकर, ना उनका फुला करना जिसा आजकल करते हैं, लड़के तो नहीं करेगी, विबादत के वास्ते छोड़ती है उसको, विबादत में मश्वूल लगती थी, उनके वालिद क इंतिखाल हो गया, पैदा होने से पहले उम्राम का इंतिखाल हो गया, अगों के खालू, खालू, अन्ना के बेहन के शोर, उनके खालू, जकरिया अलेहस्सला, अगों सब लोग लड़ते, महीज बच्ची को पालूगा, महीज बच्ची को पालूगा, उनके रिष्टेदा, तो अल्ला ने कहा हर आदमे अपना कलम कोई जो खलम रहा होगा समंदर में डालो जिसका कलम वापस आ गया वो उसको पाल लेगा सब डाले चार छे आदमे कितने भी थे सब के खलम तो चले गए जकरिया आले इसलाम का कलम आ गया वापस जक्रिया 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 उनके कफीर गार्टियन बढ़के अगर खाला जो है ज्यादा मुस्ताइख है अपनी भान की बेटी को पालने का इंतिखाल होगा मा का तो खाला के पास पालेगी याए कैसा उसका इतिखाल होगा शोहर का तो खालो ज्यादा मुस्तेख है ऐस बच्ची को पालने के अधे माशा अल्ला थी जाती मर्यम ऑल्यएसलाम अबादत में लगी रहती जक्रिया अलिय इसलाम खात रहते हैं, खाने की चीज़े, कुलमा दखला अलियाजा काराया था, वजदा अंदार रिस्का, जबनी मर्यम मर्याम का तोशर ले कर जाते हैं, तो बितेगा इतने खाने हैं वाँ, या मर्यम हो, अन्ना लग्यादा, बेटी कहां से आए तुझे? अल्ला के तरह से आया कोई की ताजूं के बाद नहीं ना मुशाल इसलाम थे ना उनके कौम जाके है वो वाद ये ती में ती चालीस साथ थी आस्मान से हमेशा उतरता था मन्नो सल्वा परिते पकड़ें पतानी कैसे वो तैयार होते थे खाते थे जैसे बड़े रहे ना वैसे और उसी तरह मेठा कोच वो वो खते थे इतने साल खाए और इस आल इसलाम के लोगों ने का था जब ये नभी बन गए अल्ला से दुआ करो ना अल्ला आस्मान से रोजी मुदाने दस् ताक हम रखा ठीक है अब इबादत करते रहेंगे अल्ला की इस आल इसलाम ने का ल्ला अन्जिल आले ना माईदत्त मिनस्समा अल्ला खाने पीने का जञजट खताब तुछ जलाओ मसाला पीसो फुला करो कुछ भी तुआ आस्मान से रोटा दे अल्ला हम खाप भी के तेरा अश्यकार रदा करें अल्ला ने का खीक मैं दूँगा आस्मान से रोटार होंगा इसके बाद अकर को ना फर्मानी ना शुक्री किया ऐसी सजा दूगा वेसी सजा किसी को नहीं दूगा नहीं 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 पड़े देखे ना को तो मरियम अलेहिभिस्वाम जाके भारती थी चक्रिया अलेहिसलाम ताचुब करते थे या अल्लाh, बेटी तुझे कहां से अल्लाh के पास आया, अब इसीतरह मरियम अलेहिभिस पाती थी, अल्ला का इंठ्ञान देखिए, ये पर्त में मरिय मालिय अस्वलाम नहां नेके लिए गई, कुछ भी डेरावरा बनाली, कप्डा बनानी, ऐसा नहीं समझना के लोग हर तरफ ये थे, नहीं जी आवादी बहुत अपना दुनिया की, थोड़ी दूर गई तो कुछ में मिलता अल्ला करें जब इस्तिंजा को जाते, थोड़ी दूर जाके बैट जाते, दरख के पीछे उधर इधर बैटके इस्तिंजा करते, और कितने लोग ऐसा थे, मक्के को इहरां बानने के लिए, ज़री दूर जाके वहाँ पूरा कप्डा निकालके नहा लेके ट्रवे बन लेते अइसा होता, तो मरियम अलिए इससलाम भी नहा रही थी, ये तंदुर उस्दू खोब शूरत आजमें के सामने आया, गलत बाद अल्ला, कैसे आए तू, कैसे आए, क्यों आए, कौन हो तूं, ये तो मरियम अलिए इससलाम को ताज्यों भी हुआ, उन्होंने का, मैं अल्ला का फरिष्टा, अल्ला ने मुझे भेजा है, तूंको बच्चा देने के लिए, अल्ला, हैरान होगी, अल्ला ने खुशपरी सुन आई, फरिष्टा ने मरियम, तूंको अल्ला बच्चा देने वाला है, अगली शादी हुई नहीं, कुछ भी नहीं, काल था, अल्ला, मुझे बच्छा कैसा होगा, अल्ला मुझे कोई मर्द का تालिफ हुआ नहीं, नë शादी ना जिनापनी नहीं ना अल्ला, अमपर खुदर उनको परेशानी हुएмет बच्चा हुआ, औरे मुहल्य के लोगा, इदर उदर के लोगा के क्या क्या बोलेंगे तो जिना करी तेरे पेट में बच्चा कैसा आया क्या आया अग ये बच्चा कितने दिन में पैदा हुआ अल्ला को मालूम एक मैने में पैदा हुआ के नौ मैने में पैदा हुआ किसी को मालूम भी नहीं प्रेट वैसी था वरना प्रेट बड़ा होता तो अगर पूश्टे ना लोग कईसा थेरा पेट बड़ा हुआ तेरे पेट में बच्चा कईसा पूश्टे ना नहीं अल्ला क्यों खुद्रत बाराल इसाद इसलाम पैदा ओगए पैदावने से पहले अल्ला ने ये मरियम अले इसलाम से कहा कि तुम जी नहर के किनारे जाओ नहर भी दिए वहाँ जाके नहर का पानी पीओ ये जो धरफ्त है इसको अलाओ खजूर गिरेंगे ताजा ताजा खाओ और पानी पीओ अल्ला का शुकुन अदा करो माशाणला बच्चा हो गया कोई दाया नहीं कोई नर्स नहीं कुछ भी नहीं कैसा पाइदा हो गया तो मरियम अले इसलाम इस बच्चे को लेकर आई आने के बाद लोग ताजो के अनना लग्यादा मरियम तेरे पेट में कैसा बच्चा या सब खबीले वलाए तेरे मापाप तो ऐसे खराब नहीं थे ना जिना बना नहीं करते थे ना तो कैसा करिये सब अब मरियम अले इसलाम क्या मरेंगी अल्ला नहुकुन दिया तो रोजा रख लाओ उस जमाने में रोजा उनका इसा था बात नहीं करना सोगे रात के 9-10 बज़े है खापी के रोजा शुरू हो दूसरे दिन 6-7 बज़े जिसे हम लोग करते हैं आज का वैसा बात नहीं करना किसी से बात नहीं करना नमाज से न बाप से न बेटी से न किसी से ये रोजा उनका उसके अलावा पे रोजा रहा होगा लेख यह तो मर्यम जैसलाम से कहां सा आया बैटा तुझे कैसा आया तो अशारत लए काहा के गोलिन जमान से बच्चा जो गहवारे में है उससे पूछो गावार एक बच्चे से हम कैसे पूछेंगे उनसे क्या बात करेंगे खाला इन्हीं अब्दुल्लाः फारण इसा अले इसलाम वो चोट बच्छ अभी पैदा हुए मैं अल्ला का गुलाम हूँ वही से एलान पर दिया सुभान आल्ला, पैदा होते ही ऑल्ला का गुलाम हुँ लेकि इसाइथि ऑल्ला का बेटा कितना जुम में देखिए, ऐसा मरीम अल vaig-सलाम का सुचना यह है, ALLAH के तरफ से कैसी कैसी आजमाईशे आती है सुभान अल्ला आरतों को भी आती है कैसा सबर किये होगे मरियम अलेहिस्सला सारी गों का ताना सुने होगे तश्मी सुने होगे उनके क्या क्या बाते सुने होगे लेकिन सबर करके थी न इसलिए अल्ला ताला ने मुसल्मान आरतों के लिए मरियम अलेहिस्सलाम की मिसाल दी है अरतों तुम मरियम बनने की कोशिश करो अल्ला के हर हुकुम पर चलो सबर करो अल्ला राजी हो जाएगा एक तो फिरौन की बीवी की मिसाल दी अल्ला ने एमान वालों के लिए नमोना कितनी बड़ी बात थी तो गया आरतों के लिए एक नमोना है इसलिए हमको चाहिए कि मरियम आले इससलाम किसी रड़ी सुने पड़े और उसका ख्याल भी करे अच्छा मरियम बोड़ने लगी मैं तो कुमारी हूँ ना मुझे लड़का कैसा होगा परिष्टे में का ऐसे ही अल्ला का फैसला है अच्छा फरमाते हैं लोगो अल्ला से गरो जिसमें तुमको ये जान से पैदा किया यहां तक सुर्य आल अमरान खतम निसा ये एक मर्द ये कवरस से कोरी दुनिया बनी आदम अले इसलाम हवव अले अले इसलाम मालूं ये हुआ कि हमेशा दुनिया में दोनों रहेंगे सिर्फ मर्द ही मर्द नहीं आउरत ही आउरत ही नहीं अल्ला ने ये को दूसरे का जोड़ा बनाया है जहां सा आदमी अवादत में गुजारे जिन्दगी और याद करे अपने माबा बादम अले इसलाम को और हुआ अले इसलाम को ये भी गोया आउरतों से एक तालुख है कि दुनिया जो आबाद हुई एक आउरत और एक मर्द से सुरे निसा के शुरू में अल्ला ने बता दिया दूसरा अल्ला फर्माते हैं लोगो अल्ला से गरो जिसने तुम को ये जान से पैदा किया और उससे उसका जोड़ा बनाया और उन दोनों को दुनिया में बसाया और दुनिया उन से आबाद हुई फिर उसके बाद पांच में आरित तीसरी आरित के अंदर अल्ला फर्माते हैं यतीम बच्चे रहती थी यतीम बच्चे भी यतीम बच्चे भी रहती थी यतीम बच्चे को यतीम बच्ची को पालने की बड़ी खाईश सहाबा जाते न जिहात रो तो श्रीद हो जाते, अब उनके बेटी रहती है, उनका बेटा रहता, कभी कभी तो खुड बीवी जो मालदार रहती, सब कुछ होता, लेकिन कुछ नंग जरा आईसे रहती है, बच्चे को पालने के खायश है, यतीम बच्ची घर में रहतों कितनी बरकत, यतीम बच्चा घर और में रहतों कितनी अवर्त कितनी बरकत, और बल्ा कि रसुल याद आते कि अल्ला कि रसुल भी तो यतीम ही नठी बच्पन में, पैदा होने से पहले बाप का इंतिकाल हो गया, और बाप आत बच्ची बड़ी हो गयी, अब जो पाले ना, उन्हों खुश शादी कर लेते, कर ले सकते, इन्हों पाले ना, जने नहीं ना, उन्हों खुश शादी कर ले सकते, लेकिन बच्ची अच्छी है, सिजात मन दे, तंदुरुस पे, हुशुरत है, महर देना समझो, पचास हजार होगे, वो क्या सूचते यतीम बच्ची है कौन पोचेगा कौन दखल देगा पांच हजार उडिया देकर शादी कर ले महर का अला ताला ने ऐसा नहीं करना तुम यतीम बच्ची कुर्पा बच्ची कुर्पा ले हो उसका महर तोरा देना और अगर तुमको शुबा है कर महीं शायद इसका हख अदा नहीं करूँगा मत करो शादी का मत करो उसे जे बच्ची को तुम पाले किसे कोई दोस्ता करेगा उसे तुम दोसरी अउनतों से एक बीवी रखो और जरूरत है तो और एक बी रखो जरूरत है तो और एक भी रखो जरूरत है तो चौथी भी रखो यह अल्ला ने एक मर्दों को चार बीवी रखने की हिचासती काई दिया यतीम बच्चे का ख़ता नहीं कर से डर रहे तुमको मत शादी करो कोई दोसरा करेगा अच्छा मार देगा वहाँ जाके पलेगी वो तो यतीम बच्चीओं के लिए भी अल्ला ने वहाँ को ताकीत की है तो वहाँ तर पर यह कहते हैं एक मर्द चार से शादी कर सकता है और पुछने वाले पुछते हैं ये क्या हम नहीं कर सकते क्या एक और एक पुछे पैदर हुए बाप के बैटे ना पोरे क्या भी दोप नहीं ना लेकिन एक औरत के दो तीन शोहर है बच्चा पैदा हुआ किसका बच्चा वो? तीनों से सोफ़त के हैं ना कितना बड़ा फरक है जी? इसलिए एक मर्दे के दो तीन चार बीलिया हो सकती है लेकिन एक बीली के दो तीन चार शोहर नहीं हो सकते दुनिया का कोई फंद में इसे नहीं मानता, अरब में जिना का जमाना था, एक आउरत से तीन-चार आदमी सोबत करते, किराया फीज देना, जैसे बांपई में कमाटी को लगाते न, वह इसा जंडे लगा के रखती थी, जो भी आना चाहे, किराया देकर, उससे सोबत करेगा ऐसा दो, तीन, चार जाके करते थे, बच्चा पैदा हो गया, तो तीन, चार जो भी उससे सोबत कर सबको बुलाती, बुला कर देखती कि तेरा बेटा, मान लेना, तीन, चार आदमी सोबत करेना, जिसे बोली तेरा बेटा बोले तो मान लेना, नहीं बोल सकता, नहीं मेरा वाइसा जमाने जाहियत में था अब वाइसा नहीं है दुन्या में कहीं लहाजा कोई इस पर एतराज अगर करता है कि एक बीवी के तीचार शोहर के क्यों नहीं हो सकते पूछना चाहिए कि सब किसका बच्चा होगा वो कौन मानेगा उसको तो यह चल्द बात है थे हुरत के बागी बाते हैं इंशालला और तीम मजलिस में खत्म करने के कोचिश करेंगे अल्ला से जुआ कि लगा कि अल्ला हमारे नमाज रज़ों को अभूल फर्माए पुरान पढ़ने की उसपर अमल करनी कर लाच को तो कि पर फिर्माए ला ते हमारे रज़ों को आसान कर देए वर्मार पर ल्ला टाला उनकी हफादा पर्माए जालिः का खातिमा फर्माए ल्ला टाला हम सार को बाखी रमजान के दिनों में ज्यादे से ज्यादे अलगा अबादत करने की तोकित निसीम परभाए वा खिर VOICE हुआ अधियू नहीं आखिरू तावानां नी थान्या कृतिश झाल झाल